सो गाइस, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके पास android मोबाइल है और जब भी आप अपने फाइल मैनेजर को ओपन करते हैं, फाइल मैनेजर में आपको android का फोल्डर देखने को मिलता है। जब इस android के फोल्डर में आप जाते हैं तो आपको यहाँ पर डेटा के अंदर या फिर OBB file जो होती हैं वो भी यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है, जिसे कि आप उनको कॉपी पेस्ट कर सकें। बहुत सारा डेटा होता है वो आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलता है। आप परेशान हो चुके हैं, आपको android के फोल्डर में जितना भी आपके android मोबाइल का डेटा होता है वो यहाँ पर आपके मोबाइल में होना चाहिए, बट आपको यहाँ पर जब आप फाइल मैनेजर में जाते हैं बट आपको यहाँ पर android के फोल्डर में कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। जैसा कि आप देख सकते हैं, android पर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर देख सकते हैं OBB पर मैं क्लिक करता हूँ, डेटे पर भी मैं क्लिक करता हूँ, मीडिया के अंदर भी मुझे कुछ देखने को नहीं मिलेगा, जीरो आइटम्स हैं, आप देख सकते हैं। फेसबुक की भी और यहाँ पर गूगल से रिलेटेड, इंस्टाग्राम से रिलेटेड सब सब कुछ यहाँ पर जो है ज़ीरो है, कोई भी आइटम यहाँ पर देखने को नहीं मिलती है। अगर आपको यहाँ पर कुछ भी देखने को नहीं मिल रहा है और आपको जो डेटा है वो चाहिए तो आपको कैसे क्या करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आपको android के फोल्डर का जो डेटा है कहाँ मिलेगा, आपको प्ले स्टोर पर आना है। प्ले स्टोर में आने के बाद एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लीजिएगा। ये एप्लीकेशन है zarchiver। तो ये इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है अपने मोबाइल के अंदर। मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया है। इंस्टॉल करने के बाद डायरेक्टली इसको ओपन कर लेना है। ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस तरह से ओपन हो जाएंगे सभी फोल्डर्स, जैसे कि आपके फाइल मैनेजर में शो हो रहे थे। अब यहाँ पर आपको android पर क्लिक करना है। android पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं वो सेम जो फोल्डर्स थे यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे और यहाँ से आपको सभी फोल्डर्स के जो अंदर आइटम्स थे सभी देखने को मिल जाएंगे। OBB file थी, OBB file यहाँ पर मिल चुकी है, मीडिया वगैरह और डेटा वगैरह भी सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल चुका है। यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं आपको सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care, love you all.